नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अभू और आप देखे हैं हज़ी की विडियोज चानल आए नज़र आते हैं आज की कुछ महत्पूर खबरों किया भारत ने प्रसंस्कृति सब्जियों और फॉलो के सबसे बड़े नीरिया तक हाइफ़न फूट्स ने आज अपने नविंतम उद्यम हाइफ़ार्म का अनावरण किया हाइफ़न फूट्स के M.D. और C.O. हरेश कमर चंदानी ने हाइफ़न पहल के लिए अपना उस्साह व्यक्त किया हाइफ़न फूट्स में हाइफ़न नग केवल क्रिसी के भवीसे में बलकी ग्रामिन समुदायों की सम्रिदी में भी निवेस किया है ताजा उपज हाइफ़न की आधार शीला है फूट्स की सफलता है और इस पॉट्स का उदेश किसानों को ससत बनाते हुए और टिकाउट क्रिशी को बढ़ावा देते हुए उच्छ गुर्वत्ता वाली सामगरी की सोर्सिंग की प्रतिवदता को मजबूत करना है इस अभूतपुर्व क्रिथी उपज खरिद और किसान जुडाव पर्ण को आधारिक सौर पर 6,000 किसानों की उपस्तिती में गुजरात के मेहताणा में हाइफ़न सन्यांत परिशर में लॉंच किया गया था हाइफ़न फूड्स से हाइफ़ फार्म तब 100 करों रुपए के सुरुवाती निवेश के सांथ उतपाद खरिद में क्रांती लाने की अपनी प्रतिवदता की घोशरा की पेसेंदा बाव से नीता लिंबाचिय की खाव सिपूर्ट आज नू आज ये कारेक्रम छे जे छे किसान रंगोत सब तो ये कारेक्रम योजवा मा आयू छे एना पाचर त्रण कारणों छे तो उती पहला तो कारण छे के हाल मा बटाकानू जे हार्वेस्टिंग छे सीजन ए अमना हाल मा पूर्ण थाई छे अने ये आर्वेस्टिंग सीजन मा सबड़ता पूर्वक्त हमें तरण लागती वधू तन थरीदी करी छे कारेक्रम फार्मिंग ना माध्यम थी खिडू तो त्वारा तो हाइफन कंपनी नो जे लोगो छे एनो एक फ्रेश लूग आपका मायो छे तेना नू संदन मा कंपनी ये दिल्ली खाते कि हमके साथ थी अग्यार तारिक मा आहार करी ने इंडिया नू सोती मोटो फूड फेस्टिवल होए छे तो 6 तारिक मी साजना रोज कंपनी ये तिया लौँ लोग छे अने त्याना जे अमारा बदा कस्टमर्स चे कंजूमर्स चे एमनी समख्ष हमें हाइफन नू नू ब्राण जे छे एनो लौँचिंग करी तो कशी हमने ख्याल आयो के एज रिते खेडूतों माटे के अमना करी तो खेडूतों ने पन आ जे लौँचिंग छे एना विशे हमें जणाई सुआ जे आजना कारेकरम मा अने ते सिवाए अमारी एक नवी खेडूत लक्षी पहल छे हाइफाम करी ने तो एक जे रिते कंजूमर ब्रांड तरीके हाइफन ओडखा से ए जे रिते हाइफाम जे ब्रांड चे एक खेडूत लक्षी एक फार्मर सेंट्रिक ब्रांड तरीके हाइफन ओडखाम माव से